हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा आज आपको बताने वाली हूँ आज का दिन आप सभी के लिए कैसे जाएगा उन तमाम बारह राशियों के बारे में। तो आइए जान लेते हैं आज का पंचांग। आज है 27 january 2024 है, दिन है शनिवार है और जो पक्ष है वो कृष्ण पक्ष है। इसके अलावा जो नक्षत्र रहेंगे अश्लेषा रहेंगे। तो दर्शकों, शुरुआत करने से पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। शुरुआत करेंगे पहली राशि मेष राशि से। तो आपकी जो स्टूडेंट की यदि बात करें तो शुरुआत काफ़ी अच्छी रहने वाली है, काफ़ी कॉन्फिडेंट नजर आएंगे। पिता से, गुरु से या आपके जो मास्टर हैं उनसे आपको सहयोग और गाइडेंस प्राप्त होगा। लेकिन हो सकता है कि दिन के अंत तक आते आते आपके कॉन्फिडेंट में थोड़ी गिरावट देखने को मिले। अपने ही निर्णय में आपको शंका हो, दुविधा हो या कन्फ्यूजन की स्थिति आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा अगर आपके रियल एस्टेट की बात करें तो शुरुआत काफ़ी अच्छी रहने वाली है, लेकिन जल्दबाजी में कोई निर्णय ना ले। हो सकता है कि निर्णय लेते समय स्थिति बिल्कुल आपके विपरीत हो। माता के साथ संयम से काम ले, माता के साथ आप किसी बात को लेकर आप उलझ सकते हैं। इसके अलावा आप अपने प्रेम संबंध को लेकर बहुत ही प्रैक्टिकली विचार कर रहे हैं। आप अपने पार्टनर की भी किसी व्यवहार के कारण आप असंतुष्ट भी नजर आ रहे हैं। साथ ही उनका, उनके मन भीतर भी आपके प्रति कुछ फीलिंग्स की या भावनाओं की कमी देखी जा सकती है। अपने जीवन साथी के साथ पूरी तरीके से सहयोग करते नजर आ रहे हैं, पूरी तरीके से समर्पित नजर आ रहे हैं। साथ ही कुछ आपके आध्यात्मिक गतिविधियों में रुचि बढ़ सकती है। इसके अलावा आपके परिवार में किसी बड़े बुजुर्ग का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पैंसठ प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका साथ है। दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में जान लेते हैं। तो छोटे भाई बहन के साथ संयम से काम लें। हो सकता है कि आपके बीच, आप लोगों के बीच में कुछ सामान्य स्थिति जरूर देखने को मिले, लेकिन हो सकती है जल्दी तनाव या झगड़े में परिवर्तित हो जाए। इसके अलावा आप अपने स्थान से बाहर किसी यात्रा का विचार कर रहे हैं, हो सकता है ये यात्रा आगे के लिए टल सकती है और किसी कारणवश कुछ अवरोध आपको देखने को मिल सकता है। विद्यार्थी पढ़ाई में पूरी तरीके से अपना इंटरेस्ट लूज करते नजर आ रहे हैं, खासकर अपनी पढ़ाई को लेकर उनके मन में दिलचस्पी जो है खत्म होती नजर आ रही है। शाम तक स्थिति थोड़ी और असामान्य हो सकती है। प्रेम संबंध को लेकर भी कुछ इस प्रकार का हाल देखा जा सकता है। हो सकता है कि शाम तक आप अपने प्रेम संबंध को लेकर कुछ एक प्रकार का बहुत बड़ा निर्णय लें, क्योंकि कहीं ना कहीं केतु के प्रभाव की वजह से आप लोगों के बीच में एक डिटैचमेंट, दूरी देखी जा सकती है। इसके अलावा शेयर मार्केट में कुछ इन्वेस्टमेंट के अच्छे ऑफर आपको ज़रूर मिल सकते हैं। भाग्य आपका पूरा साथ देगा। उच्च शिक्षा में आपका प्रदर्शन काफ़ी बढ़िया रहेगा। पिता का सपोर्ट तो आपके साथ बना ही हुआ है, साथ ही पिता किसी बात को लेकर आपको अपनी सलाह या अपना अनुभव आपके साथ शेयर कर सकते हैं। बड़े भाई बहन के साथ थोड़ी संघर्ष की स्थिति ज़रूर देखी जा सकती है। आप लोग की अपेक्षा एक दूसरे के साथ टकरा सकती है। मित्रों के साथ आपकी अपेक्षा आपको निराश कर सकती है। आप फिलहाल किसी से किसी प्रकार की अपेक्षा तो रखना नहीं चाह रहे हैं, लेकिन फिर भी आपके भीतर हर किसी के व्यक्ति के प्रति अपेक्षा बन जाती है।
भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे सत्तर प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका दो है। तीसरी राशि मिथुन राशि के बारे में जान लेते हैं। तो कुल मिला के परिवार के साथ जो भी समझौता अब तक हुआ है किसी मुद्दे को लेकर, जल्दी उसमें कुछ मतभेद उभर कर सामने आ सकते हैं। किसी व्यक्ति के कारण उसमें बैक ऑफ देखा जा सकती है, अपने अपने ही निर्णय से वो पलटते नजर आ रहे हैं और ये स्थिति आपके और परिवार के बीच में मुद्दे को और भी उलझा सकती है। इसके अलावा सेविंग्स में कुछ गिरावट देखने को जरूर मिल सकती है। इसके अलावा अगर आप बात करें आप विद्यार्थी की, उनकी पढ़ाई की बात करें तो काफ़ी अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद देखी जा सकती है। रियल एस्टेट में फिलहाल स्थिति जो है जस की तस बनी हुई है, कुछ स्थिति में परिवर्तन देखने को नहीं मिल रहा, साथ ही आपकी अपेक्षा के अनुसार रिटर्न भी देखने को नहीं मिल पाएगा। परिवार के साथ किसी मुद्दे को लेकर तनाव या दूरी देखी जा सकती है। आप बहुत कोशिश करने के बावजूद भी आप एक जो परिवार और आपके बीच में एक प्रकार का तनाव जो है बना रह सकता है। इसके अलावा <clears throat> अगर आप शेयर मार्केट में कुछ इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग करें तो फिलहाल आज का दिन बिल्कुल भी आपके पक्ष में नहीं है। हो सके तो कुछ समय के लिए उसको आगे के लिए टाल दें। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अट्ठावन प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका चार है। चौथी राशि कर्क राशि के बारे में जान लेते हैं। तो आज अपने ही निर्णय को लेकर कुछ असुविधा या दुविधा की स्थिति में रह सकते हैं। शुरुआत काफ़ी कॉन्फिडेंटली रहेंगे, लेकिन जल्दी आपको स्थिति आपके प्रतिकूल नजर आएगी, जिसकी वजह से आपको अपने निर्णय को बदलने में बाध्य होना पड़ेगा, खासकर यदि ये निर्णय आपके व्यवसाय को लेकर है या आपके पर्सनल रिलेशनशिप को लेकर है। जीवन साथी के साथ कुल मिला के आप पूरी तरीके से सहयोग तो करना चाह रहे हैं, लेकिन जीवन साथी के व्यवहार आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आएगा। साथ ही उनकी अहम की वजह से आपको किसी मुद्दे के पर समझौता करना पड़ सकता है या मजबूर होना पड़ सकता है। इसके अलावा आप लोग के बीच में एक तनाव या डिस्टेंस ज़रूर देखा जा सकता है। फिलहाल स्थिति बहुत ही आ, कह सकते हैं नाजुक बनी हुई है, तो आप ज़्यादा रिएक्ट ना करें, प्रतिक्रिया बिल्कुल ना दें। इसके अलावा कुछ अच्छे समय का इंतजार करें, स्थिति में ज़रूर परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपके व्यवसाय में कुछ अवरोध जो है दूर होते नजर आ रहे हैं, साथ ही सरकारी क्षेत्र से भी कुछ अवरोध बना हुआ है तो उसमें काफ़ी कमी देखने को मिलेगी। पूरी तरीके पूरी तरीके से यदि कमी देखना चाहेंगे तो थोड़ा सा आपको इसके लिए धैर्य रखना होगा। इसके अलावा आपको कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्या हो सकती है, खासकर मानसिक स्ट्रेस से आपको गुजरना पड़ सकता है। यदि आपको पहले से ही स्ट्रेस है या कुछ ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन है या बीपी की समस्या है, तो पूरी तरीके से आप सावधान रहें। आपको किसी प्रकार के तनाव या मेंटल स्ट्रेस से दूर रहना है। इसके अलावा माता को समझने का पूरा प्रयास करेंगे, लेकिन फिर भी माता से किसी बात को लेकर रुष्ट या नाराज़ हो सकती हैं। कार्य क्षेत्र में कुल मिला के माहौल सामान्य देखने को मिलेगा। कुछ अच्छा अनुभव तो आपको सीखने को मिलेगा ही, साथ ही आप अपना अनुभव भी आप प्रयोग में ला सकते हैं। कुछ काम में विस्तार आपको देखने को जरूर मिल सकता है। इसके अलावा परिवार में विवाह की चर्चा बेनतीजा रह सकती है। माता और पिता में किसी बात को लेकर जो है आपसी मतभेद देखा जा सकता है। विद्यार्थी पढ़ाई को लेकर तो फिलहाल सामान्य देखने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ कॉन्फिडेंट की कमी नजर आ रही है। साथ ही पढ़ाई के अलावा किसी अन्य क्षेत्र में उनकी दिलचस्पी ज़्यादा बढ़ती नजर आ रही है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो पैंसठ प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका छः है। पांचवी राशि सिंह राशि के बारे में जान लेते हैं। तो कुल मिला के किसी खर्चे को लेकर अचानक कुछ दुविधा की स्थिति में आ सकते हैं या मेंटल स्ट्रेस हो सकता है। इसके अलावा बहुत कोशिश करेंगे कि आपकी सेविंग्स में एक प्रकार की स्टेबिलिटी बनी रहे या कुछ उसमें कमी ना आए, लेकिन फिर भी इसके संदर्भ में कुछ ना कुछ आपको कमी देखने को ज़रूर मिल सकती है।
परिवार वालों के साथ आप अपेक्षा कर रहे हैं कुछ मदद की, सहायता की, लेकिन फिलहाल कुछ मिलने की उम्मीद नजर नहीं आ रही, बहुत ही कम है। इसके अलावा पैतृक संपत्ति से भी कुछ लाभ की अपेक्षा आपको निराश कर सकती है। कुछ कोर्ट केस में आपका पक्ष थोड़ा मजबूत तो ज़रूर बनेगा, लेकिन फिलहाल आपको अपने केस को लेकर कॉन्फिडेंट जो है बिल्कुल नज़र नहीं आ रही है। विद्यार्थी पढ़ाई को लेकर काफ़ी उत्साहित है, उनकी ऊर्जा काफ़ी हाई है। प्रेम संबंध को लेकर आप काफ़ी जो है उत्साहित तो हैं, साथ ही आप लोग के बीच में एक अच्छी बॉन्डिंग देखी जा सकती है। अपनी तरफ से बातचीत करने का कोई मौका आप छोड़ना नहीं चाहेंगे। इसके अलावा जीवन साथी के साथ गंभीरता आपको देखने को मिलेगी। कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्या अगर बनी हुई है तो अपने सेहत का ख्याल रखें, खासकर थ्रोट इन्फेक्शन यानी गले के इन्फेक्शन की समस्या आपको हो सकती है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे बासठ प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका चार है। छठी राशि कन्या राशि के बारे में जान लेते हैं। तो लाभ के लिए पूरी तरीके से आश्वस्त नजर आ रहे हैं, पूरी कोशिश करें, मेहनत करें, संघर्ष करें, लेकिन शाम तक स्थिति आपको थोड़ा सा निराशा कर सकती है। आपको लाभ तो जरूर प्राप्त होगा, लेकिन अपेक्षा अनुसार नहीं मिल पाएगा। साथ ही बड़े भाई बहन के साथ कुछ आपको अपनी तरफ से आप दोनों एक दूसरे का सहयोग तो करना चाह रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आप लोगों के बीच में एक विश्वास और कॉन्फिडेंट की कमी ज़रूर देखी जा सकती है। इसके अलावा कार्य क्षेत्र में अपने काम को लेकर बहुत गंभीर बने हुए हैं। साथ ही काम को लेकर आप इस बात की भी आपके भीतर एक प्रकार का भय देखा जा रहा है, क्योंकि आप जो भी मेहनत कर रहे हैं वो किसी की नज़र में अभी आ नहीं रहा हो, जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि आपकी सारी मेहनत पानी में जा रही है। कुछ कटाव या कुछ डिटैच महसूस कर सकते हैं अपने कार्य क्षेत्र को लेकर, या जॉब परिवर्तन की भी आप सोच सकते हैं। इसके अलावा रियल एस्टेट में अच्छा उछाल दे सकते हैं, आपको प्रॉपर्टी से लाभ प्राप्त हो सकता है। इसके अलावा माता का सहयोग आपको देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी पूरी तरीके से आप एक दूसरे के साथ सहज महसूस नहीं कर पाएंगे, खासकर आज के दिन। इसके अलावा अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो फिलहाल आप अपने प्रेम संबंध को लेकर कुछ नहीं सोचना चाह रहे हैं। यदि आप सिंगल हैं तो किसी के साथ रिलेशनशिप में बनना पसंद नहीं करेंगे। आप अपनी आज़ादी अच्छे से एंजॉय करते नजर आ रहे हैं, मज़ा लेते नजर आ रहे हैं, क्योंकि आपके भीतर अब किसी के ऊपर ट्रस्ट करने का कोई भी एक कह सकते हैं कि जो है मन नहीं है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे साठ प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका एक है। सातवीं राशि तुला राशि के बारे में जान लेते हैं। तो आज आपके काम में कुछ नयापन देखने को तो ज़रूर मिलेगा, लेकिन कुल मिला के फिर आपको पुराने तरीके से ही काम करने पर मजबूर होना पड़ सकता है। आप अपनी तरफ से कुछ नई टेक्निक तो आजमाना चाहते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं से आपको कोई सपोर्ट देखने को नहीं मिल पाएगा और यही एक वजह होगी कि आपको फिर पुराने तरीके से काम करने पर बाध्य होना पड़ सकता है। इसके अलावा नई नौकरी का प्रयास कर रहे हैं तो थोड़ा कॉन्फिडेंट में कमी ज़रूर देखी जा सकती है, किसी बात को लेकर भयभीत हो सकते हैं, खासकर आप अपने जो जॉब प्रोफाइल को लेकर। इसके अलावा फिर भी आपको सफलता अच्छी मिल सकती है। आपके विरोधी आपका कुछ नुकसान करने का तो प्रयास करेंगे या आपकी छवि के ऊपर कुछ गलत इफेक्ट डालने का कोशिश करेंगे, लेकिन इस प्रयास में वो असफल रह सकते हैं। इसके अलावा आपके भीतर लोगों के प्रति, अपने रिलेशनशिप के प्रति, अपने जो भी व्यवहार किसी के भी प्रति आपके भीतर कोई भी इच्छा जो है नहीं हो, फिलहाल नजर आ रही है। कुछ डिटैचमेंट की स्थिति में रह सकते हैं। मन आपका हर किसी के साथ उच्चाट नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर आपके रियल एस्टेट की बात करें, प्रॉपर्टी बिजनेस की बात करें तो बहुत अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद देखी जा सकती है। कुछ अच्छा रिटर्न आपको ज़रूर तो देखने को मिलेगा। साथ ही इसको लेकर आप कुछ बड़ी प्लानिंग भी कर रहे हैं और आपके स्टेटस में कुछ पॉजिटिव वृद्धि देखी जा सकती है। छोटे भाई बहन के साथ आपके संबंध सामान्य रहेंगे। उनके किसी उपलब्धि के कारण आपके परिवार में एक खुशी का माहौल देखने को मिल सकता है और इसके अलावा किसी यात्रा के लिए भी प्लानिंग आप कर सकते हैं। खासकर आपके स्थान से बाहर किसी अगर कोई विवाह का प्रस्ताव आपको मिला है तो उसके संदर्भ में आपको यात्रा करनी पड़ सकती है। विद्यार्थी पढ़ाई को लेकर काफ़ी गंभीर है, साथ ही अपने प्रेम संबंध को लेकर भी काफ़ी गंभीर नजर आ रहे हैं। आपके अगर भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अड़सठ प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका दो है। आठवीं राशि वृश्चिक राशि के बारे में जान लेते हैं। तो पिता के साथ आपकी बात बनते बनते बिगड़ सकती है। अचानक आप लोग के बीच में एक जो स्थिति है वो प्रतिकूल हो सकती है, विपरीत हो सकती है और जिसकी वजह से आप लोग एक दूसरे के साथ तनाव, किसी बात को लेकर तनाव में आ सकते हैं। इसके अलावा उच्च शिक्षा के लिए आपके प्रयास जो है वो आपको सफलता ज़रूर प्रयास करेंगे, प्रदान करेंगे। खासकर यदि आप विदेश के लिए प्रयास कर रहे हैं तो निश्चित तौर से आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। इसके अलावा परिवार का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। हालांकि आप अपनी तरफ से कुछ दबाव बनाते ज़रूर नजर आ रही हैं। खासकर यदि आपने अपने प्रेम विवाह की चर्चा या अपने प्रेम संबंध को लेकर अपने अपने जो परिवार के प्रति कुछ अपनी इच्छा व्यक्त करी है तो बहुत ज़्यादा आप एग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं, काफ़ी क्रोधित होते नजर आ रहे हैं। इसके अलावा आपके छोटे भाई बहन के साथ थोड़े संघर्ष की स्थिति आपको देखने को मिल सकती है। वो आपकी किसी बात को सुनना पसंद नहीं करेंगे। आपको अगर रियल एस्टेट की बात करें तो कुछ अच्छी स्टेबिलिटी या स्थायित्व वो ज़रूर देखने को मिलेगा। इसके अलावा माता के साथ संबंध में कुछ सामान्यता आपको देखने को मिल सकती है। पिता के साथ भी कुछ संबंध में उतार चढ़ाव तो बना हुआ है, लेकिन फिर भी एक सामान्य स्थिति देखने को जरूर मिल सकती है। जीवन साथी के साथ संबंध सामान्य रहेगा। आप उनके साथ किसी आसपास की यात्रा पर भी जा सकते हैं। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पैंसठ प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका आठ है। नौवीं राशि धनु राशि के बारे में जान लेते हैं। तो अचानक आपकी सोच में कुछ परिवर्तन देख सकते हैं, कुछ बड़ा परिवर्तन देख सकते हैं। साथ ही कुछ तनाव या स्ट्रेस की स्थिति भी देखी जा सकती है। रिसर्च क्षेत्र में तो फिलहाल कुछ अभी बात बनती नजर नहीं आ रही, कोई ना कोई कमी आपको जरूर देखने को मिल सकती है। इसके अलावा स्वास्थ्य को लेकर भी कुछ चिंता आपके मन में बन सकती है, कोई भय आपके मन में रह सकता है, किसी बात को लेकर सता सकता है। हालांकि आप अपने जो है भविष्य के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, लेकिन आपको वर्तमान में रहना चाहिए। यदि वर्तमान में आपकी जो सिचुएशन है, परिस्थिति अगर सही है तो बिल्कुल कोई भी ऐसा विचार ना करें अपने मन में, खासकर नकारात्मक प्रभाव या विचार को बिल्कुल दूर रखें। इसके अलावा पिता के साथ कुछ सपोर्ट की उम्मीद ज़रूर की जा सकती है और परिवार वालों के साथ भी कुछ आपको सपोर्ट देखने को मिल सकता है, लेकिन परिवार वालों के साथ आपको उनकी बात भी सुनना चाहिए। फिलहाल अपनी ही बात कहते नजर आ रही हैं। रियल एस्टेट में कुछ आप बड़ा की उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको जो है ग्राउंडेड रहना है, आपकी वास्तविक स्थिति आपको समझना होगा। इसके अलावा छोटे भाई बहन के साथ आपका सहयोग देखने को मिलेगा। प्रेम संबंध को लेकर आपका आपके जो विचार है काफ़ी दृढ़ नजर आ रहे हैं। बहुत ही स्ट्रांगली आप अपने रिलेशनशिप को लेकर फील कर सकते हैं या उसके साथ खड़े रह सकते हैं और आपके जो पार्टनर है उनका भी आपको इक्वली सपोर्ट देखने को मिलेगा।
भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो उनहत्तर प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका नौ है। दसवीं राशि मकर राशि के बारे में जान लेते हैं। तो अपने परिवार के विरुद्ध अपने किसी फैसले पर आप अडिग रह सकते हैं, उनकी सुनना पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि आपकी लाइफ में कुछ ऐसे अनुभव हुए हैं जिसकी वजह से आपका विश्वास अपनों पर ही खत्म होता नजर आ रहा है। इसके अलावा आपके सेविंग्स में कुछ स्टेबिलिटी तो देखने को मिलेगी, लेकिन फिर भी आप अगर प्रेम संबंध में हैं तो पार्टनर की वजह से कुछ खर्चा आपको देखने को मिल सकता है और इसी नुकसान के चलते आप लोग के बीच में किसी बात को लेकर तनाव भी देखा जा सकता है। अपने जीवन साथी के साथ फिलहाल संबंध में कुछ उतार चढ़ाव आपको जरूर देखने को मिल सकता है, खासकर शाम तक स्थिति जो है थोड़ी तनावपूर्ण हो सकती है, हो सके तो संयम से काम ले। इसके अलावा आप अपनी अहम के चलते किसी की सुनना पसंद नहीं करेंगे, खासकर अपनी ही कहना चाहेंगे और आपको यही लगेगा कि आप जो कह रहे हैं या जो सोच रहे हैं वही सत्य है, बाकी कोई सत्य नहीं है। पराक्रम में कोई कमी देखने को तो नहीं मिल पाएगी, लेकिन फिर भी आपको काफ़ी धैर्य से काम लेना है, खासकर अपने छोटे भाई बहन के साथ अपने संबंध को लेकर। इसके अलावा आपके अगर कार्य क्षेत्र की बात करें तो कार्य क्षेत्र से संबंधित कुछ परिवर्तन के साथ आपको गुजरना पड़ सकता है या कुछ स्थान में परिवर्तन आपको देखने को मिल सकता है। अगर आप रियल एस्टेट के बिजनेस में हैं या प्रॉपर्टी के बिजनेस में हैं तो इसमें कुछ विस्तार देखने को मिल सकता है। किसी बड़े प्रोजेक्ट में भी आप अपना भाग्य आजमाते नजर आ रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ अपेक्षा में कमी देखने को जरूर मिल सकती है। पिता के साथ संबंध में गिरावट देखी जा सकती है या पिता के सुख में कुछ कमी देखने को मिल सकती है। पिता की सेहत का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे साठ प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका चार है। ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि के बारे में जान लेते हैं। तो सेहत में अचानक कुछ गिरावट देख सकते हैं, खासकर किसी किसी चीज़ से या किसी दवाई से या किसी आ, कह सकते हैं ठंड से या पानी से आपको कुछ इन्फेक्शन हो सकता है। खासकर आपको हड्डियों में कुछ कमजोरी महसूस हो सकती है, तो अपनी सेहत का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। आप अपने स्टेटस को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा अपने जो छवि के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ऐसा नेगेटिव या कुछ नकारात्मक आपको देखने को मिला है जिसकी वजह से आपके मन में एक भय भी देखा जा सकता है। पिता के साथ संबंध में काफ़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, साथ ही पिता और आपके बीच में एक डिस्टेंस और दूरी देखी जा सकती है। किसी धार्मिक यात्रा पर जाना पसंद करेंगे और आपको मानसिक शांति की आवश्यकता है, तो इसके लिए आप किसी धार्मिक स्थल पर आपको बैठना पसंद करेंगे। इसके अलावा परिवार वालों के साथ सपोर्ट में तो कुछ कमी देखने को मिलेगी, लेकिन आपकी अपेक्षा बहुत ज़्यादा रह सकती है। परिवार में किसी व्यक्ति के कारण कुछ दुविधा का सामना करना पड़ सकता है या विरोध देखना पड़ सकता है, या वो आपके किसी काम में ज़बरदस्ती दखलंदाजी करते नजर आ रहे हैं। विद्यार्थी पढ़ाई को लेकर तो काफ़ी गंभीर है, कुछ अच्छे परिणाम की उम्मीद की जा सकती है और कुछ अच्छे आप अपना जो समय अपने पार्टनर के साथ यानी प्रेम संबंध में तो बिताते नजर आ रहे हैं। अगर आप सिंगल है तो हो सकता है कुछ मित्र फ्रेंडशिप का प्रस्ताव आपको मिल सके। और अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे सत्तर प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका पाँच है। बारहवीं राशि मीन राशि के बारे में जान लेते हैं। तो प्रेम संबंध को लेकर बहुत ज़्यादा डबल माइंडेड की स्थिति में रह सकते हैं, दुविधा की स्थिति में रह सकते हैं, किस तरफ जाना है आपको ये समझ में नहीं आ रहा। और इसके अलावा पार्टनर का भी आपको व्यवहार समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि उनकी कथनी और करतनी में बहुत फ़र्क नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से आपके भीतर विश्वास की कमी देखी जा सकती है।
विद्यार्थी पढ़ाई को लेकर काफ़ी मूडी रह सकते हैं, हालांकि वो काफ़ी इंटरेस्ट तो लेते नजर आ रहे हैं, लेकिन शाम तक उनके प्रदर्शन में बहुत कमी देखी जा सकती है। इसके अलावा जीवन साथी के साथ भी कुछ उतार चढ़ाव की स्थिति बनी हुई है लगातार, क्योंकि जब तक राहु केतु आपके लगन और सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं तब तक ये स्थिति आपको जरूर देखने को मिल सकती है। खासकर जब भी चंद्रमा केतु के नक्षत्र में आते हैं तो आपको आपके जीवन साथी के साथ एक प्रकार का डिस्टेंस, तनाव, स्ट्रेस देखा जा सकता है। तो ऐसी स्थिति में आपको संयम से काम लेना है, आपको केतु का उपाय करना है, हो सके तो गणपति जी का नित्य जाप करें और जो स्ट्रीट डॉग्स हैं यानी जो कुत्ते हैं उनको ज़रूर भोजन खिलाएं। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो अट्ठावन प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका एक है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।